दोस्तों आप लोग ये जान गए होंगे जो आखिर ये क्या चीज़ है। दोस्तों ये रहा स्लाइडर, प्लाई का कटिंग किया हुआ डिजाइन है जो आप लोग बड़े बड़े होटल सब में डिजाइन खूबसूरती बढ़ाने के लिए ये सब लगाया जाता है। इस पर डिको पेंट या एनिमल पेंट भी किया जाता है खूबसूरती बढ़ाने के लिए। तो चलिए आज इसी पे हम पेंट करके दिखाने वाले हैं किस तरह पेंट किया जाता है और कैसे कैसे यूज किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kalakaar Rajeev Ranjan और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों इसके बारे में हम पूरा आज फुल जानकारी देने वाले हैं, आखिर ये है क्या चीज़। ये दोस्तों प्लाई का कटिंग किया हुआ डिजाइन है जो कि स्लाइडर है। स्वयंवर के पीछे होटल सब में देखे होंगे, बड़े-बड़े होटल सब में डिजाइन के लिए अच्छा दिखने के लिए ये सब लगाया जाता है। इस पे डिको पेंट या एनिमल पेंट भी किया जाता है। तो सबसे पहले चलिए हम आपको प्राइमर करके इस पे दिखाते हैं जो कौन सा इस पे प्राइमर किया जाता है। तो दोस्तों ये मेरे भाई लिया है, छोटे भाई, और स्वयंवर का काम करता है शादी शादी विवाह में सजावट के लिए। तो चलिए सबसे पहले इस पे हम इसको प्राइमर करते हैं। तो ये रहा इंडिगो को wood primer gold series. तो हमने पैकिंग लीटर वाला नहीं मिला और आधा लीटर वाला मिला, तो मुझे चार, हम दो लीटर चार पैकिंग लेकर आए। तो इसका आप रेट भी देख सकते हैं। ये बिल्कुल वाइट प्राइमर है। और ये रहा पट्टे वाले रेकमाल, ये तीन इंच का ब्रश और ये तारपीन तेल, और आप देख सकते हैं इसमें हमको करना है। तो सारे कागज़ से पहले इसको सफाई करना पड़ता है। कटिंग कटिंग जो है ये कुछ बढ़ा हुआ रहता है इसमें प्लाई में, तो उसको अच्छी तरह इसी तरह जो है सफाई करना पड़ता है। तो चलिए हम सफाई करके दिखाते हैं। ये बिल्कुल देख सकते हैं दोनों में कितना अंतर है, इसमें सफाई हो चुका है और उसमें बचा हुआ है करने के लिए, तो इसको भी हम सफाई कर लेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों आधा लीटर हम सबसे पहले आधा लीटर प्राइमर इसमें खोलते हैं और खोलने के बाद इसमें हम आधा लीटर में डेढ़ सौ एम एल जो है हम इसमें तारपीन तेल मिक्स करेंगे। तो हमने दो लीटर लेके आए हैं wood primer, तो आधा आधा लीटर मिला मुझे, पैकिंग एक लीटर वाला नहीं था। तो आधा लीटर हम पहले इसको अच्छी तरह से घोल लेते हैं, तारपीन तेल दे के मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से, और उसके बाद हम यूज करना शुरू करते हैं। तो जैसा तरह आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से हम कर रहे हैं। बस सेम इसी तरह अगर आप भी कर रहे हैं तो इसी तरह कर सकते हैं। देख सकते हैं इसी तरह जो है प्राइमर दोनों साइड करना पड़ता है। जिस तरह आप लकड़ी में कहीं दरवाजे सब में जो करते प्राइमर, सेम उसी प्रकार से इसमें भी करना पड़ता है। अगर आपके पास मशीन हो तो बहुत ही अच्छा से हो सकता है। मेरे पास अभी मशीन नहीं है, इस कारण हम ब्रश से यूज कर रहे हैं। मशीन तो था लेकिन अभी ख़राब हो चुका है कुछ मशीन। तो सबसे पहले इसमें प्राइमर किया जाता है। आप सिंगल कोट दोनों साइड प्राइमर कर लीजिए अच्छी तरह से और कम से कम एक रोज़ सूखने के लिए छोड़ दीजिए। देख सकते हैं ये बिल्कुल सूख चुका है। एक रोज़ के बाद हमने इसको दिखाया है, ये अच्छी तरह से सूख गए हैं। दोनों साइड देख सकते हैं, दोनों साइड हमने प्राइमर यूज किए हैं, लक्कड़ प्राइमर, वुड प्राइमर। तो दोनों साइड हम अच्छी तरह से यूज लगा लिए। इस पर अब हमको वाइट पेंट करना है, तो वाइट पेंट ही करेंगे तो वो भी इंडिगो का। आप देख सकते हैं पीयू सुपर ग्लोस, देख सकते हैं इंडिगो का PU super gloss enamel platinum series, बहुत ही दार्जिलिंग वाइट है, बहुत ही अच्छा पेंट है और टिकाऊ भी काफ़ी है। ये पीयू है, सबसे ज़्यादा इसमें चमक है। आप देख सकते हैं इसमें हम चार लीटर लेके आए, चार लीटर का साढ़े बारह सौ पच्चीस रुपये। अभी कुछ प्राइज बढ़ गया है, ये पहले का ही पैकिंग है। तो इसको हम खोल के उसके बाद हम यूज करते हैं। तो डब्बा को पहले सबसे अच्छी तरह से हिला डुला लीजिए और डंडे से मिला लीजिए खोल के, उसके बाद पेंट करना शुरू कीजिए। देख सकते हैं इसी तरह मिक्स किया जाता है एक डंडे से। देख सकते हैं मेरा बेटा भी आ चुका है, ये बहुत ही नटखटी है, कहीं भी काम करने लगता है तो पीछे आ जाता है। तो अपने यहाँ भी कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं अब पेंट करना हम शुरू कर दीजिए। बिल्कुल धूप में आप कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। देख सकते हैं मेरा बेटा कैसे कैसे कर रहा है, ऐसे ही नटखटी है जो इधर से उधर करते रहता है, जब छोटा है नहीं समझ रहा। तो दोस्तों देख सकते हैं जो इसी तरह बिल्कुल धूप में हम कर रहे हैं। अभी धूप ज़्यादा लग रहा है तो धूप में करने के बाद अच्छी तरह से सूख जाता है। देख सकते हैं ये सब बिल्कुल फाइनल हो चुका है। हमने एक साइड कर लिया, एक साइड बचा हुआ है फाइनल करने के लिए। तो दोस्तों इसी तरह सेम किया जाता है। तो देख सकते हैं बिल्कुल ये कोनिया है और साइड में साइडर सब और पिलर सब का है। चलिए अब दिखाते हैं जो कहाँ पर कैसे इसको सजाया जाता है। तो ये देख सकते हैं ये बिल्कुल फाइनल हो चुका है। ये मयूर वाला है डिजाइन।
देख सकते हैं ये बगल में चचा बेटी का शादी था, सिस्टर का, मेरे सिस्टर का, तो उसी में हमने कुछ सेटिंग वेटिंग करके रिकॉर्डिंग किए थे। देख सकते हैं हल्दी रस्म से पहले जो है हमने सजाया था। तो बगल में देख सकते हैं ये तो दिन का सीन है, रात को अगर देखिएगा लाइट जला के ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसी तरह सजाया जाता है, बहुत ही ऐसा ऐसा डिजाइन सब है, बहुत ही अच्छा अच्छा है। तो दोस्तों इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।